Hey guys, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कि ट्रेडिंग जो चीज़ है वो बेसिकली अभी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, राइट। तो सबसे पहले आप ये सोच रहे होगे कि मैंने क्यों आरबीआई का वेबसाइट ओपन करके रखा है, क्या रीज़न है इसके पीछे। हमेशा तो मैं चार्ट में डिस्कस करता हूँ, आज क्या यहाँ पे आरबीआई का वेबसाइट खोल के बैठा हूँ। तो देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ, ट्रेडिंग से रिगार्डिंग ही हम लोग बात करने वाले हैं। तो चैनल पे अगर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जो ट्रेडिंग की बात करें थोड़ा सा पीछे चलते हैं। जैसे कि मैंने खुद ट्रेडिंग जो स्टार्ट किया था 2017 के आसपास मैंने स्टार्ट किया था, 2016-17 के आसपास स्टार्ट किया था। तब के टाइम पे मुझे ट्रेडिंग के बारे में कुछ उतना आइडिया नहीं था कि कैसे ट्रेडिंग होता है। बस इतना पता था support resistance, like time frame क्या है, stocks क्या है, ऑर्डर कैसे डालना है, प्रॉफिट कैसे बुक करना है, ये अपने को कोई आइडिया नहीं था। अपने को बस इतना सिखाया गया था और मैंने खुद जो सीखा था, कम दाम पे ख़रीदो ज़्यादा दाम पे बेचो, ठीक है। जो कि हर कोई लोग जो है इसी से ही गुजर के मतलब ट्रेडिंग सीखे हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें थी। लेकिन अब मैं जब देखता हूँ मार्केट को या फिर ओवरऑल इस ट्रेडिंग वाले करियर की अगर हम बात करें, जो लोग सोच रहे हैं कि Full-Time Trading करना सही रहेगा या नहीं रहेगा, ठीक है। बेसिकली आज का टॉपिक यही है कि जो लोग अभी जॉब कर रहे हैं उनके लिए तो बढ़िया है, बट ये अगर ये सोच रहे हैं कि भाई हमें जॉब को छोड़ के Full-Time Trading करना है या नहीं करना है, उसके बारे में ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। देखिए मैं पर्सनली खुद Full-Time Trading करता हूँ, तो इसी वजह से मैं समझता हूँ कि इससे बेटर आंसर अगर कोई दे सकता है वो मैं दे सकता हूँ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से। तो सबसे पहले जब मैंने 2016-17 पे अपना ट्रेडिंग स्टार्ट किया था ना, तब के टाइम में मुझे नहीं लगा था कि मैं तब Full-Time Trading करूँगा। बस एक चस्का था, एक जोश था कि भाई ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है, बस इतना सा ही आइडिया था। तो उसके बाद अभी के हिसाब से जो मैं मार्केट देख रहा हूँ, जो अभी मार्केट का जिस तरीके से रूल रेगुलेशन चेंज हो गया है, वो मुझे कम्प्लीटली एकदम मतलब सरप्राइजिंग लग रहा था। क्योंकि अभी देखिए ना, हम लोग जब 2016-17, I don't know आप लोगों में से कितने जन 2016-17 से ट्रेड कर रहे हैं या उससे पहले से ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। मैक्सिमम लोग जो है कोविड के बाद ही जुड़े होंगे मार्केट में, बट हम लोग बहुत पहले से ट्रेड कर रहे थे, जिसमें कि हम लोग को चीज़ें पता है कि तब के टाइम पे सिस्टम किस तरीके से वर्क करता था, राइट। जो हम लोग का सेबी जो बोलते हैं ना, SEBI security exchange board of India, वो उतना तब स्ट्रिक्ट नहीं हुआ करता था। जैसे अभी इस तरीके से इतना रूल स्ट्रिक्ट कर दिया है। तब के टाइम पे आपको मार्जिन, देखिए ऑप्शन सेलिंग की मैं बात करूँ, ऑप्शन सेलिंग में आपको फोर एक्स मार्जिन मिलता था, ठीक है। ऑप्शन बाइंग में तो छोड़िए, ठीक है, आपके पास अगर हज़ार रुपये भी होगा ना तो आप बहुत अच्छे से ऑप्शन बाइंग कर सकते हो, इतना लेवरेज मिलता था। और कैश सेगमेंट पे अगर आप ट्रेडिंग करते हो, ठीक है, तो उसमें तो क्या ही कहना, आपको fifty x sixty x margin मिलता था तब के टाइम पे, सोचिए, ठीक है, इतना आपको लेवरेज मिलता था। कोई कोई जो छोटे मोटे ब्रोकर्स है वो तो आपको सेवेंटी एट्टी परसेंट तक मार्जिन they देते, इतना ज़्यादा लेवरेज मिलता था, ठीक है। तो तब के टाइम पे क्या हुआ ना कि ट्रेडिंग जो इतना डेवलप नहीं हुआ था, लोगों के बीच में इतना पॉपुलर नहीं हुआ था कि ट्रेडिंग ऐसा है वैसा है, तो ये जो लेवरेज वाला चीज़ है ना, सेबी ने देखा बहुत सारे लोग लेवरेज यूज़ कर रहे हैं, तो इसी वजह से सेबी ने क्या किया, फाइनली उस लेवरेज वाले सिस्टम को ही बंद कर दिया, ठीक है। जो अभी आपको लेवरेज मिल रहा था वो कम्प्लीटली बंद कर दिया, क्योंकि लोगों को उतना नॉलेज है नहीं कि लेवरेज कैसे यूज़ करना है कैसे नहीं यूज़ नहीं करना है। तब के टाइम में बहुत इशू हुआ था, ठीक है। इनफैक्ट मैं भी खुद मतलब खुश नहीं था इस चीज़ को लेके, इस डिसीज़न को लेके। सो बाद में सेबी ने क्या किया, इसको कम्प्लीटली बंद कर दिया, ठीक है। आप लेवरेज से ट्रेडिंग नहीं कर सकते हो। तो इसमें क्या होता था कि आपको पूरा पूरी मार्जिन लेके आना था मार्केट पे। फुल मार्जिन लेने के टाइम पे ना क्या हुआ कि अभी जो अगर आप देखोगे जो तब के टाइम पे जो कैश सेगमेंट पे ट्रेडिंग होता था और अभी के टाइम पे जो हो रहा है बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तब के टाइम पे आपको बहुत अच्छे प्राइजेक्शन मतलब देखने को मिलता होगा, क्योंकि मार्केट में लिक्विडिटी अगर हम बात करें बहुत अच्छा था। कैश सेगमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, ऑप्शन एफ एन ओ की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, फ्यूचर ऑप्शंस की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। अगर हम मार्केट की बात करें, कैश सेगमेंट की बात करें, बहुत अच्छा वॉल्यूम था, मतलब बहुत अच्छा प्राइजेक्शन आपको देखने को मिलेगा, राइट। सो तब के टाइम पे बहुत अच्छा चल रहा था। सो उसके बाद हुआ क्या ना कि प्राइस देखिए इस तरीके से मतलब मैनुपुलेट होने लगे धीरे धीरे। जब लोग जानने लगे कि भाई stock market ऐसा होता है वैसा होता है, तो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन क्या है ना ये ट्रैप करने आ गए, ठीक है। इन ये देखने लगे कि भाई अभी stock market में बहुत ज़्यादा जो ट्रांजेक्शन हो रहा है, बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग हो रहा है, तो अभी इन लोग ट्रैप करने के लिए भी आ गए हैं, ठीक है। तो जितना लोग इन्वॉल्व होंगे ना यहाँ पे, अगर आप देखोगे, हम लोग रिटेल ट्रेडर की बात करते हैं, जितना रिटेल ट्रेडर आते हैं उतने बड़े प्लेयर यहाँ पे मार्केट पे भी आने का कोशिश करते हैं, क्योंकि उनको पता है उनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, सिस्टम बहुत ही हाईली डेवलप्ड सिस्टम होता है। तो अभी के टाइम पे वो क्या करते हैं ना, इजीली चीज़ों को बहुत अच्छे से आइडेंटिफाई कर लेते हैं, ठीक है। तो वो लोग ये खोजते रहते हैं कि कैसे एक बहुत ज़्यादा रिटेल ट्रेडर ट्रैप में आ जाए तो उनका प्रॉफिट हो जाए, ठीक है। तो इसी के वजह से धीरे धीरे लोगों का जो टेस्ट था ट्रेडिंग की तरफ, मतलब पहले कैश में इक्विटी में काम करते थे, अब धीरे धीरे वो क्या किया, ऑप्शंस की तरफ चले आए, क्योंकि अभी मार्जिन इतना ज़्यादा हो गया कि किसके पास इतना मार्जिन होगा भाई। तो अभी इन लोग क्या किया ना, ऑप्शन ट्रेडिंग के तरफ इन लोग आ गए, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में तो उतना ज़्यादा कैपिटल लगता नहीं था, आपका पाँच हज़ार छः हज़ार से इजीली ऑप्शन बाइंग हो जाते थे तब के टाइम पे, ठीक है। तो लोगों ने ऑप्शन बाइंग करना स्टार्ट कर दिया। अब धीरे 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 ये मार्केट पकड़ने लग गया। तब के टाइम पे फिर यूट्यूब यूट्यूब तो था नहीं, ठीक है। तो जब जियो लॉन्च हुआ था कोविड के टाइम पे ही या उससे पहले, धीरे धीरे तब लोगों ने बहुत डाला वीडियो इसके ऊपर, तो बहुत सारे लोगों ने इस पर वीडियो बनाया, फिर इस पर बात किया, भाई ऑप्शन ट्रेडिंग ऐसा होता है, ऑप्शन बाइंग ऐसा होता है। सब लोग का माइंड पे इस तरीके से सेट हो गया था ऑप्शन बाइंग को लेके। अगर हम इसके व्यू की देखें तो बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स होने लगे, ठीक है। तो इसी वजह से जो ब्रोकर आए ना, ब्रोकर का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है यहाँ पे। इन लोगों ने क्या किया, ऑप्शन पे बहुत ज़्यादा, मतलब अगर आप बोलोगे कि नहीं फिफ्टीन रुपीज़ पर ऑर्डर लगता है, ठीक है, ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर लगता है, तो सबका अलग अलग यहाँ पे जो है व्यू था ब्रोकर का। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे काफ़ी सारे लोग ऑप्शन में भी इन्वॉल्व हो जाए हो गए हैं। बट अभी अगर आप देखोगे ऑप्शन का पूरा जो था वो एकदम जो डिसीजन था वो एकदम इधर का उधर हो गया, ठीक है। अभी अगर आपको पता होगा कि वीकली एक्सपायरी बंद हो गया, बस एक दो, मैं तो ऑप्शन करता नहीं हूँ, बस जितना आइडिया मैं उतना आपको मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। जो वीकली इंडेक्स था वो तो बंद हो गया था। यहाँ पे आप देख सकते हो bank Nifty, Nifty mid cap, Nifty financial services और बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको वीकली एक्सपायरी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो इन लोगों ने एकदम से ऑप्शन, देखिए अगर ये चीज़ करना ही था तो आपने वीकली इंट्रोड्यूस ही क्यों किया, मुझे तो वो चीज़ समझ नहीं आ रहा है। N S C, B S C, ठीक है, इन लोगों ने क्या किया, और सेंसेक्स की भी हम बात करें, इन लोगों ने क्या किया, सब लोग अपना अपना वीकली एक्सपायरी, देखिए मंथली तो था ही, बट उसके ऊपर भी वीकली डेली एक्सपायरी, मंडे से लेकर फ्राइडे एक्सपायरी ही चलता था, ठीक है। तो इससे क्या होना, एफ एन ओ ट्रांजेक्शन इतना ज़्यादा हो गया, इतना ज़्यादा हो गया इंडिया में। सबसे पहले ये हम लोग का, मतलब इंडिया की बात करूँ, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ट्रांजेक्शन एफ एन ओ का इंडिया में, इंडिया का ही नेम आता है, ठीक है। सो अभी क्या गया ना, एकदम से इसको बंद कर दिया। मुझे तो वही समझ नहीं आ रहा कि इसको इंट्रोड्यूस करने का लॉजिक क्या था। अभी फिर से इसको वापस से बंद कर दिया, ठीक है। ये एक चेंजेस हुआ। सेकंड चेंजेस अगर आप देखोगे, एनएससी जो बीएसई का जो लॉट साइज था उनको, उसको फिर से इंक्रीज कर दिया, ठीक है। पहले डिक्रीज कर दिया, फिर इंक्रीज कर दिया।
तो इस तरीके से ये चीज़ें चल रही है, ठीक है। तो इससे ना मतलब जो एक स्टैटिक पॉइंट होता है वो एक ट्रेडर का जो माइंडसेट होता है वो कहीं ना कहीं डिसबैलेंस हो जाता है। अभी अगर आप देखोगे जो प्राइस वगैरह बढ़ रहे हैं, एस टी टी ट्रांजेक्शन चार्जेस और पता नहीं क्या क्या, तो ये सारे भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अभी मैं आपको बहुत सारी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ, तो हो सकता है वीडियो बहुत लंबा हो जाए, ठीक है। आप इसको एक पॉडकास्ट की तरह ही सुनो, ठीक है। और हो सकते हो तो वीडियो को 1.5x में चला के देखो तो आपको अच्छा इसका एक्सपीरियंस अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये था चीज़ें N S C, B S C, option trading वगैरह सब कुछ। तो अभी वापस लोग देखिए क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, उनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं रहा कि भाई क्या करना है, ऑप्शन ट्रेडिंग करेंगे या फिर क्या करेंगे। अभी अगर आप देखोगे सब कुछ मार्जिन वगैरह सब कुछ बढ़ गया है। जैसे आपको पहले दस हज़ार पंद्रह हज़ार में ऑप्शन बाइंग हो जाता था, एट द मनी के मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। अभी अगर आप देखोगे शायद तक आपको तीस चालीस हज़ार के आसपास पड़ जाए या फिर पचास हज़ार के आसपास पड़ जाए। मैं बस एक एजम्पशन लगा रहा हूँ, ये तो हम लोग को तब पता चलेगा जब ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा। ओके, तो ये चीज़ है। तो अभी अगर हम ऑप्शन सेलर के व्यू में हम बात करें कि जो वो कैपिटल लगा रहा है मार्केट पे, उसके अकॉर्डिंग उसको कितना आरओआई मिल रहा है वो भी तो देखना है। तो वो क्यों इतना पैसा लगाएगा कि मतलब एक छोटा सा प्रीमियम अमाउंट पाने के लिए वो बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहा है, ठीक है। तो कोई सेंस नहीं बनता इस चीज़ का। तो इसका भी एक इम्पैक्ट पड़ गया ट्रेडर के ऊपर पे। भले ऑप्शन बायर को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, बट ऑप्शन सेलर को तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है ना। इससे मतलब जो ऑप्शन पे वॉल्यूम की अगर हम बात करें वो हो सकता है ड्राई अप हो जाए, सूख जाए, क्योंकि अगर सही तरीके से बायर और सेलर ही नहीं रहेंगे तो फिर वहाँ पे स्लिपेज होने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है। और अभी इस डिसीज़न के बाद तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा स्लिपेज होने वाला है, और इसी के वजह से जितने भी ब्रोकर्स हैं सब लोगों ने उनका जो मॉडल है, प्राइसिंग मॉडल है, वो भी कहीं ना कहीं चेंज कर दिए हैं। क्योंकि जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता था उनका वो ऑप्शन ट्रेडिंग में आता था, बट अभी ऑप्शन का इतना सब कुछ चेंजेस हो गया है तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी ब्रोकर चाहेगा कि मैं अभी भी उसको उसी हिसाब से मैं दूँ, ठीक है। पहले जो चार्जेस था वही भी चार्जेस लगेंगे, बट जो पहले डिलीवरी की अगर हम बात करें, डिलीवरी चार्जेस ज़ीरो लगता था, अब तो आपको डीपी सेल मतलब जो भी होल्डिंग्स है आप उसको सेल करोगे तो उसको डीपी चार्जेस पे करना पड़ेगा, ब्रोकरेज चार्जेस पे करना पड़ेगा और पता नहीं कितने सारे चार्जेस पे करने पड़ेंगे। तो स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी stocks की अगर हम बात करें उसमें भी प्रॉब्लम क्रिएट होने लग गए, ठीक है। बहुत टाइम पहले मैंने एम स्टॉक का एक वीडियो डाला था कि अगर आपको करना है तो आप एम स्टॉक में कर सकते हो, वो एक अच्छा अभी अपॉर्चुनिटी है एज ए स्विंग ट्रेडर। बाकी ब्रोकर जितने भी थे सब लोगों ने अपना चेंज कर दिया है प्लान, बस ज़ीरोधा और धन ही बचा हुआ है, राइट। तो ये सब कुछ सिनेरियो चल रहा है।
तो अभी क्या है ना, बहुत सारे ट्रेडर, ठीक है, बहुत सारे ट्रेडर अभी प्लानिंग ये कर रहे हैं कि यहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, यानी कि एनएसई पे ट्रेड करना चाहिए, या फिर हमें फॉरेक्स शिफ्ट हो जाना चाहिए, या फिर हमें क्रिप्टो में शिफ्ट हो जाना चाहिए। बहुत सारे ट्रेडर का मतलब पर्सनली मुझे भी मैसेज आया था कि क्या करना चाहिए, कि अभी के टाइम पे तो इस तरीके से सिनेरियो चल रहा है, हम लोग को फ्यूचर में एक एक स्टेबल चाहिए भाई। मतलब अगर आप देखोगे कोई भी यहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं है, हमेशा कुछ ना कुछ रूल्स आते रहते हैं, कुछ यहाँ पे चेंजेस होते रहते हैं, एक स्टेबिलिटी नहीं है, ठीक है। तो मुझे लगा कि इस चीज़ के ऊपर शायद तक एक वीडियो बना देना चाहिए। मैं टोटल डिटेल में बताना चाहता हूँ कि इसमें क्या मेरा व्यू है, राइट। सो ये चीज़ें थी। तो अभी तो हम लोगों ने एनएसई के ऊपर अच्छे से डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं कि मैं ये क्यों वेबसाइट ओपन करके रखा था। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक, यहाँ पे जो लिंक है ना, आप यहाँ पे आप वेबसाइट को विजिट कर लेना, ठीक है। RBI update the alert list of unauthorised forex trading platform, इसको अगर आप क्लिक करोगे तो आपको ये कुछ इस तरीके से दिख जाएगा, जो कि प्रेस रिलीज था, ओके। और यहाँ पे तेरह जो फर्म है, ठीक है, ट्रेडिंग फर्म है, इसको ब्लॉक कर दिया है, ठीक है। रीज़न क्या है ना कि इंडिया में फॉरेक्स ट्रेडिंग इलीगल है, ठीक है। तो इसी वजह से ये जो आरबीआई है ना, सबको ब्लॉक करते जा रहा है। Exness हो गया, एक्सएम हो गया। अगर पूरा लिस्ट देखना चाहते हो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो Exness हो गया, ओके, और एफ एक्स सी एम हो गया। उसके बाद बहुत अच्छे अच्छे ब्रोकर थे, एक देखिए एक्स एम हो गया, ठीक है, मेटा ट्रेडर फाइव हो गया, मेटा ट्रेडर फोर हो गया, ठीक है, ब्लैक बुल हो गया, इजी मार्केट हो गया, और बहुत सारे मतलब ब्रोकर आप देख सकते हो। तो इन सबको ब्लॉक करते जा रहा है, करते जा रहा है। रीज़न क्या है मालूम? इन जो इंडिया का गवर्नमेंट है ना, वो चाहता नहीं है कि आप जो है फॉरेक्स ट्रेडिंग करो, ठीक है। लेकिन इंडिया में काफ़ी सारे लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, बस वो बताते नहीं कि फॉरेक्स ट्रेडिंग हम करते हैं बोल के, ठीक है। तो यहाँ पे वही चीज़ है कि ये जो आरबीआई ना सबको ब्लॉक करते जा रहा है। रीज़न क्या है कि वो नहीं चाहता कि आप फॉरेक्स ट्रेडिंग करो बोल के। लेकिन इंडिया को छोड़ के अगर आप बाकी कंट्री की बात करें, सब लोग फॉरेक्स ट्रेडिंग को अलाउ करते हैं, लेकिन इंडिया में अलाउ नहीं है फॉरेक्स ट्रेडिंग। इंडिया में अलाउ क्या है? क्रिप्टो, क्रिप्टो ट्रेडिंग अलाउ है, ठीक है। तो लोग क्रिप्टो में भी बहुत अच्छे से ट्रेडिंग कर लेते हैं। तो अगर अभी आप क्रिप्टो से पैसा कमाओगे ना, तो आपको क्रिप्टो में कितना टैक्स देना पड़ेगा, देखिए यहाँ पे थर्टी परसेंट टैक्स अगर प्रॉफिट होता है तो, लॉस होता है तो आप समझो वो आपका क्या है क्या नहीं, लेकिन अगर आप प्रॉफिट करते हो तो आपको भाई थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा क्रिप्टो पे। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो इंडिया गवर्नमेंट किस तरीके से प्लान कर रहा है, सेबी किस तरीके से प्लान कर रहा है, आरबीआई किस तरीके से प्लान कर रहा है, सब कुछ मतलब आपको आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। अगर आपको काम करना है तो आपको एनएसई पे काम करना होगा, ठीक है, इंडियन stock market पे काम करना होगा, तो जाके आप यहाँ पे टैक्स भरो मरो, राइट। इस तरीके से जो है अभी इंडिया गवर्नमेंट कर रहा है आप लोगों के साथ, राइट। तो देखिए अभी जो है ना थोड़ा टाइम वेट कर लेते हैं कि इस पे आगे क्या हम लोग का डिसीज़न होने वाला है। देखिए मैं अगर इसका इंडिया मार्केट की बात करूँ तो आप कर सकते हो, कुछ भी ऐसा इशू नहीं है, बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप कम्प्लीटली, मैं क्या कहना चाहता हूँ, आप कम्प्लीटली इस पर डिपेंड हो जाओ, किस पे, इंडिया मार्केट पे। ज़रूरी नहीं है कि आप सब जो है इंडिया मार्केट पे ही आप काम करो, आप फॉरेक्स पे काम करना चाहते हो आप कर सकते हो, बट मैं कोई यहाँ पे आपको इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा हूँ फॉरेक्स पे ट्रेडिंग करने के लिए। बहुत सारे लोग करते हैं, आपको करना है करिए, नहीं करना है मत करिए, ठीक है। और इसके बाद दो जो दूसरा ऑप्शन आता है क्रिप्टो, क्रिप्टो पे भी आप काम करना चाहते हो आप कर सकते हो। जो तरीका है, बहुत सारा तरीका है। ये जो टैक्स आप देख पा रहे हो थर्टी परसेंट टैक्स, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको पेमेंट करना ही करना है, राइट। वो चीज़ें सीए के ऊपर आप छोड़ दीजिए। अगर आपके पास कोई अच्छा सीए है तो वो ये चीज़ को कैसे हैंडल करना है वो अच्छे से जान लेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ओवरऑल मैं क्या कहना चाहता हूँ ना कि अभी के टाइम पे जो मार्केट सिनेरियो बन रहा है, राइट, हमको लगने लगा था कि भाई इसका जो मतलब इसका जो फ्यूचर है ट्रेडिंग करने का वो बहुत अच्छा हमें देखने को मिलेगा। बट ये जो हम लोग का इंडिया गवर्नमेंट है, एनएससी है, बीएसई है, आरबीआई है, इन लोग ना पूरा बर्बाद करके छोड़ देंगे मुझे जो ऐसा लग रहा है। तो इसके वजह से मुझे नहीं लगता कि कोई स्टेबिलिटी हमें यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो अगर आपको ट्रेडिंग आता है ना, सही से आता है, तो फिर मैं आपको ये बोलूँगा कि आप एक ही प्लेटफॉर्म में चिपक के मत रहो, आप बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हो, आपके पास बहुत सारे अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, आप उसको देखिए। हाँ, लेकिन ये जो आप वो गैम्बलिंग वाले जो ऐप होते हैं, जैसे कि आप वो क्या बोलते हैं, क्रिकेट का कुछ ऐप है ना, उसको ड्रीम इलेवन ऐसा कुछ, वो सब आप मत करो। और बाकी जो बाइनोमो ट्रेडिंग होता है, वो जो टाइम ड्यूरेशन होता है ना, पाँच मिनट में ड्यूरेशन में आपको प्रेडिक्ट करना रहता है कि बाय करना है सेल करना है, वो वो सब नहीं करना है आपको, ठीक है। आपको प्रॉपर प्राइस एक्शन वाले जो चीज़ें, जैसे कि क्रिप्टो बहुत बड़ा नेटवर्क है क्रिप्टो की अगर हम बात करें, फॉरेक्स के भी बहुत बड़ा नेटवर्क है फॉरेक्स में भी, मतलब इसकी जो ट्रांजैक्शन वैल्यू देखें तो बहुत ज़्यादा है। अगर आप चाहते हो तो मैं उसका कभी अलग से वीडियो बनाऊंगा, बट उस पर भी अगर हम देखें बहुत मतलब वर्ल्ड वाइड में ट्रेड होता है, ठीक है। और एम सी एक्स कमोडिटी की हम बात करें तो वहाँ पे तो भैया बहुत ज़्यादा मार्जिन लगता है, तो मैं तो बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता वो सारी चीज़ें, क्योंकि वहाँ पे गैप डाउन गैप अप का बहुत इशू रहता है, बहुत हाईली वोलेटाइल रहता है, ठीक है। स्लिपेज होने का भी बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है, इसी वजह से मैं वहाँ पे आपको ये चीज़ रिकमेंड नहीं करता। लेकिन ये अपना फॉरेक्स क्रिप्टो इसमें स्लिपेज होने का बिल्कुल चांस नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको कंसिडर करना चाहिए, इसी वजह से मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ इस चीज़ को शेयर किया जाए, ठीक है। काफ़ी सारे लोग इस चीज़ को ऊपर बातचीत कर रहे थे, तो सो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ इस चीज़ को शेयर करूं, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, राइट। और अगर आपको कुछ भी क्वेरी आप वीडियो के नीचे कमेंट करके भी हमें पूछ सकते हो। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो पे, बाय।